एक घने से जंगल में कालू नाम का एक चालाक कौवा रहता था, जो बहुत ही आलसी और मतलबी था। उसकी पत्नी गोरी बहुत ही समझदार और निडर थी। कालू की हमेशा से ही आदत थी कि वो नई नई चिड़ियाओं के पीछे भागता रहता था, लेकिन गोरी हमेशा उसे माफ कर देती थी। एक दिन कालू ने गोरी को मायके भेजने की योजना बनाई ताकि वो दूसरी चिड़िया रानी को अपनी पत्नी बना सके। कालू ने गोरी से कहा,
गोरी, तुम्हारे माता पिता ने संदेश भिजवाया है कि तुम्हें तुरंत वहां आना चाहिए।
कालू जी, परसों तो अपने मायके से मैं आई थी, तो तब तो वहाँ सब कुछ सही था, तो ऐसी क्या बात हो सकती है कि मुझे फिर से संदेश भिजवा दिया और मुझे कुछ ज़्यादा दिन भी नहीं हुए अपने मायके से आए हुए। गोरी की ये बात सुनकर तो कालू सोच में ही पड़ जाता है कि अब उसे क्या जवाब दे।
तुम कुछ ज्यादा ही सोच रही हो, ज्यादा दिमाग ना लगाओ, कोई जरूरी काम ही होगा तभी तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें संदेश भिजवाया है कि तुम्हें वहां जाना चाहिए।
कालू जी, अगर आप इतना ही कह रहे हैं तो मैं अभी अपने मायके चली जाती हूँ, हो सकता है कोई ज़रूरी संदेश हो। गोरी ने कालू पर विश्वास करते हुए अपना सामान बांधा और अपने मायके चली गई। उसके मायके जाते ही कालू के मन में तो जैसे लड्डू फूट रहे थे और वो बहुत ही खुश था।
अरे वाह, अब तो मैंने गोरी कौवे को भी उसके मायके भेज दिया है। अब मुझे जल्दी से जल्दी दूसरी शादी करनी होगी। इससे पहले कि गोरी वापस आए, मुझे जल्दी से टूनी को अपनी बातों में लाके उससे शादी करनी होगी। वाह कालू, क्या दिमाग पाया है मैंने, एक तीर से दो शिकार। गोरी को भी कुछ पता नहीं चलेगा और मेरी शादी भी हो जाएगी। कहना पड़ेगा कालू क्या दिमाग पाया है। चल भाई कालू, अपने काम में जल्दी लग जा, शादी की तैयारियां भी तो करनी है ना, उसमें भी काफी टाइम लग जाएगा।
इतना कहकर कालू वहां से चला जाता है। कुछ देर बाद कालू कौवा टूनी के पास पहुंचता है और वो उसे लगातार देखता ही रहता है। कालू कौवा, क्या बात है, तुम मुझे ऐसे ही लगातार क्यों देखे जा रहे हो?
tuni chidiya, अब मैं तुमको क्या बताऊं, मेरी पहली पत्नी गोरी कौवी ने मुझसे रात को बहुत झगड़ा किया और वो मुझे छोड़कर अपने मायके चली गई। अब मैं सोच रहा हूँ कि अकेले इस जिंदगी को कैसे काटूंगा।
अब तो इस जंगल में बस तुम ही मेरा सहारा हो टूनी चिड़िया, इसलिए मैं अब सोच रहा हूँ कि मुझे तुमसे शादी कर लेनी चाहिए।
tuni chidiya कालू की बात सुनकर सोच में पड़ जाती है और काफी देर बाद जवाब देती है, कालू कौवा मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। तुम्हारी पहली पत्नी के होते हुए भला तुम मुझसे शादी कैसे कर सकते हो? कालू ने झूठ बोलते हुए कहा।
tuni chidiya, गोरी अब वापस नहीं आएगी, वो तो हमेशा के लिए अपने मायके में रह रही है और हम दोनों बहुत खुश रहेंगे, मेरे पे विश्वास करो।
कालू की बातों में आकर tuni chidiya कालू को हाँ कर देती है और उससे शादी करने के लिए तैयार हो जाती है। अगली सुबह कालू कौवा और tuni chidiya मिलकर शादी कर लेते हैं। वहीं दूसरी तरफ गोरी को सच्चाई का पता चलता है। गोरी बेटी, हमने तो तुझे कोई संदेश नहीं भिजवाया, लगता है कालू ने तुझसे झूठ बोला है और तुझे धोखे में रखा उसने। गोरी कौवी जब ये सब सुनती है तो वो गुस्से में आ जाती है और गुस्से से आग बबूला हो जाती है। और तभी गोरी ने तुरंत जंगल वापस जाने का फैसला लिया। गोरी जैसे ही जंगल पहुंचती है तो वो देखती है कि कालू और tuni chidiya खुशी-खुशी आपस में रह रहे हैं। गोरी ने ये सब देखकर अपने गुस्से को काबू में किया और एक योजना बनाई। गोरी ने रात के समय कालू को एक कमरे में बुलाया और दरवाज़ा बंद कर लिया और वो गुस्से में कालू को देखती ही रहती है और कहती है,
कालू जी, तुमने मुझे धोखा दिया है, धोखा, और टूनी से शादी कर ली, अब तुम्हें इसकी सजा मिलेगी।
कालू ने डरते हुए कहा,
गोरी मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई।
लेकिन गोरी ने उसकी एक ना सुनी और उसको जमकर पीटा। कालू चिल्लाने लगता है।
बचाओ, कोई तो बचाओ मुझे, गोरी कौवी मेरी पिटाई कर रही है, अरे कोई तो बचाओ।
जंगल के किसी भी जानवर ने कालू का साथ नहीं दिया और कालू को किसी ने नहीं बचाया। गोरी ने गुस्से में कालू से कहा, अब तुम यहाँ नहीं रह सकते, तुम्हें इस जंगल को छोड़कर जाना होगा। धोखेबाज लोगों की यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है, निकल जाओ इस जंगल से।
ओ मेरा
कालू ने मजबूर होकर जंगल छोड़ ही दिया और दूर किसी और जंगल में चला गया।
जाने काछू मिठा लूटना हो।
अगली सुबह जंगल के जानवरों ने गोरी की तारीफ की और टूनी चिड़िया को भी बताया कि कैसे कालू ने उसे धोखे में रखा। टूनी ने भी गोरी से माफी मांगी और कहा, मुझे नहीं पता था गोरी बहन की कालू इतना चालाक है। तुमने बिल्कुल सही किया कि उसे जंगल से बाहर कर दिया। गोरी ने टूनी चिड़िया को गले लगाते हुए कहा, अब तुम मेरे साथ रह सकती हो टूनी, हम साथ में खुशी खुशी रहेंगे।